ये देखिए, ये Nilgai के बाल है, यहाँ से Nilgai अंदर घुसी है।
वो देखिए, वो हमारा घर है और ये पूरे बीच में एक रोड है। यहाँ तक वो आ जाती थी क्योंकि यहाँ पूरा अरहर का खेत है। ये देखिए आराम से, और मैं आपको दिखाता हूँ किस तरीके से फलियाँ पूरी खाई हुई हैं। देखिए ये सारी फलियाँ थी जो इन्होंने जगह जगह से साइड में से खाई हुई हैं। ये पूरी देखिए साफ़ की हुई हैं, ये सब में फलियाँ थी। अब यहाँ इक्का तुक्का फलियाँ बची हुई हैं क्योंकि सब ये देखिए खाई हुई हैं। ये देखिए आज शायद इधर से घुसा है, बाल देख रहे हैं आप। ये एरिया बिल्कुल ऑपोजिट है, वो उस तरफ से घुसा था बिल्कुल, और ये इस बारी यहाँ पे बाल लगे हुए हैं इसके। ये ये सब बाल हैं इसके।
नमस्कार किसान दोस्तों, नील गायों से होने वाला नुकसान एक ऐसी समस्या है जिससे लगभग हर किसान परेशान रहता है। स्पेशली वो किसान जो खुले में खेती करता है और ऐसी फसलें लगाता है जिसको Nilgai बड़े चाव से खाती हैं, जैसे सब्जी या दालें इत्यादि। आज इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि इस समस्या से घर बैठे सिर्फ पचास साठ रुपए में आप कैसे हमेशा के लिए निजात पा सकते हैं। वैसे तो लगभग हम सात साल से farming कर रहे हैं इस बारह एकड़ के फार्म पे, और हमें कभी कोई परेशानी नहीं हुई है Nilgai से, जबकि हम सारी फसलें करते हैं जिसमें दालें भी हैं, सब्जियां भी हैं, फल भी हैं। लेकिन पिछले कुछ बीस दिनों से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही थी। लगभग रोज़ रात को Nilgai आती थी, कभी एक, कभी दो, कभी झुंड में, और हमारे अरहर की फसल खाती थी। खाने में कोई टेंशन नहीं है, लेकिन वो जब आती थी और जाती थी तो अपने पैरों से बहुत नुकसान करती थी, बाकी चीज़ें भी तोड़ती थी। आ, हमने पूरी कोशिश की, हमने रात को पहरे भी दिए, रोज़ रात को उठ के हम घूमते थे पूरे फार्म पे, आ, और कभी-कभी वो हमें देख के भाग भी जाती थी, और कभी-कभी पूरा चक्कर काटते थे, मिलती नहीं थी क्योंकि उनके टाइमिंग्स अलग-अलग थे, और प्रैक्टिकली वैसे भी पॉसिबल नहीं है सारे रात पहरा देना बड़े फार्म पे। हमारा तो घर है यहाँ पे, हम फिर भी कर पा रहे थे फार्म पे ही, लेकिन जो किसान भाई अपने खेत से बहुत दूर रहते हैं उनके लिए तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। तो हम ढूंढ रहे थे कोई ऐसा सोल्यूशन जो परमानेंट हो। तो उसी क्रम में मैं लोगों से मिल रहा था, तो मेरी बात हुई मेरा एक दोस्त से जो नर्सरी भी चलाता है, तो उसने मुझे सुझाव दिया एक, और वो मैंने किया। पहले तो मुझे लगा कि ये काम नहीं करेगा, लेकिन you know ultimately रामबाण की तरह उसने काम किया है और ख़त्म हो गई है मेरी ये प्रॉब्लम। इसके लिए आपको सिर्फ दो चीज़ चाहिए। पहली है फिनाइल, जिसको आप घर साफ करने के लिए यूज़ करते हैं। कोशिश कीजिएगा आप रेगुलर ब्लैक वाली फिनाइल लीजिए, जो सेंटेड फिनाइल होती है आजकल, जो खुशबूदार आ रही है वो ना लें। और दूसरा, आप या तो कोई रुई कॉटन ले लीजिए या फिर कोई भी सूती कपड़ा पुराना धुराना।
आ, करना सिर्फ ये है कि जहाँ से भी Nilgai आ रही हैं, आप आप देखेंगे कि नील गायों का आने जाने का लगभग एक ही रास्ता होता है। अगर उसे रोका ना जाए, वो दूसरा रास्ता तब बनाती हैं जब आप उस रास्ते को रोकते हैं। तो जहाँ से भी आप देख रहे हैं कि Nilgai आ रही हैं, वहाँ पे आपके कोई पेड़ हो तो उस पर, अगर पेड़ नहीं है तो डंडा कोई तीन चार फुट का गाड़ दीजिए, उसके ऊपर वो रुई लगा दीजिए या वो सूती कपड़ा लगा दीजिए और उसके ऊपर तीन चार ड्रॉप फिनाइल की डाल दीजिए। उसकी जो बदबू या खुशबू जो भी बोल लीजिए वो बहुत स्ट्रांग होती है और Nilgai उसको बिल्कुल बर्दाश्त नहीं कर पाती। वो उस जगह कभी नहीं आएगी जहाँ पे उसको ये स्मेल आ रही है। तो आप देखिए, अगर आपको पास पास लगाना है तो और इफ़ेक्टिव होगा, थोड़ा दूर लगाएंगे कम इफ़ेक्टिव होगा। तो शुरू में आप जहाँ से भी आती हैं पाँच पाँच छः छः दस दस फुट की दूरी पे आप डंडे गाड़ के या पेड़ों पे, अगर तार है तो तार पे कपड़ा या रुई बांध के आप ये डाल दीजिए। दो तीन चार दिन तक ये चल जाती है इसकी स्मेल, बट शुरू में अगर आप प्रॉब्लम ज़्यादा है तो मैं कहूँगा हर दूसरे दिन उसको फिर से दो तीन बूंद उसके ऊपर डाल दीजिए। मेरे यहाँ ऐसा हुआ है कि पिछले चार दिन से जब से मैं ये कर रहा हूँ, एक भी Nilgai नहीं आई है। तो जो पिछले बीस दिन से रोज़ आ रही हैं, चार दिन से ना आना मेरे लिए तो हंड्रेड परसेंट सक्सेस है और काम किया है। इससे नील गायों को नुकसान भी नहीं है, हम किसी का नुकसान भी नहीं करना चाहते जीव जंतु का, बट अगर वो हमारा नुकसान करना कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं हमें सोल्यूशन ढूंढना है। तो ये मेरे लिए बहुत काम किया है। जाने से पहले मैं बोलना चाहूँगा कि जो भी किसान भाई इस समस्या से परेशान है, इस फॉर्मूले को जरूर अपनाएं। मैं जानने के लिए बड़ा उत्सुक रहूंगा कि क्या उनके लिए भी उतना ही उपयोगी सिद्ध हुआ है जितना मेरे लिए। तो अपने रिजल्ट्स कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको लगता है कि और किसान भाइयों तक ये जानकारी पहुंचनी चाहिए तो इसको आगे शेयर कीजिए, जिससे वो भी नील गायों से निजात पा सके। मैं फिर आऊंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।